नमस्कार, मैं निशांत कुमार, स्वागत है आप सभी स्टूडेंट को आपके अपने YouTube परिवार Disha Science Classes में। तो कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे होंगे, लेकिन फिर भी एक बार आप सभी स्टूडेंट कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप सभी स्टूडेंट कैसे हैं, क्योंकि आप लोगों की फिक्र बहुत होती रहती है। देखिए, आज का जो क्लास का मोटो है, जो क्लास का लक्ष्य है, बस वो एक ही लक्ष्य है कि काफ़ी बच्चे का समस्या ये आते रहता है कि सर केमिस्ट्री समझ में नहीं आता है, क्या करें, केमिस्ट्री समझ में नहीं आता है। तो उन केमिस्ट्री को समझने के लिए कुछ फंडे होते हैं, उस फंडा को पहले समझना होता है। अगर वो फंडा आप समझ गए तो केमिस्ट्री भी आपको धीरे-धीरे समझ में आने लगेगी। और काफ़ी बच्चे, मतलब कि अगर बोला जाए ना तो हंड्रेड, हंड्रेड में से 75% बच्चे जो हैं, 75% जो बच्चे हैं, उन, वो उनका स्टेटमेंट यही होता है कि सर केमिस्ट्री समझ में नहीं आता है। उसका रीजन क्या होता है? उनको परमाणु संख्या याद नहीं हो पाता है, जिसको एटॉमिक नंबर बोलते हैं। दूसरा रीजन क्या है? उनको परमाणु द्रव्यमान याद नहीं हो पाता है, जिसको एटॉमिक मास बोलते हैं हम लोग। उनको मॉलिक्यूलर मास नहीं निकालने आता है। तो इन सब छोटे-छोटे टर्म्स को यदि हम सीख लें तो 110% आपको केमिस्ट्री समझ में आने लगेगी। तो इसलिए हम जो आज क्लास लेकर के आए हैं वो ये है कि आप केमिस्ट्री को में तत्वों को देख करके उसके परमाणु संख्या को कैसे समझ पाएंगे, कैसे पता कर पाएंगे कि इसकी परमाणु संख्या क्या है। उसके लिए हम कुछ मैजिक कोड लेकर के आए हैं। उस मैजिक कोड के माध्यम से आपको ये पता हो जाएगा कि आप किस प्रकार से परमाणु संख्या याद कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं परमाणु संख्या याद करने का Trick. ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं, मेरे साथ रहें, ज्यादा अच्छा रहेगा। इसमें करते क्या है, सबसे पहला नंबर कि हम एक Periodic Table का रूप बनाते हैं, फॉर्म बनाते हैं। तो इसमें आप देखेंगे कि हम यहां पर Periodic Table के फॉर्म बनाने के क्रम में क्या करते हैं, सिंपल सा एक स्ट्रक्चर लेते हैं, देखिएगा। फिर हम आपको याद करने का Trick इसमें बताएंगे कि कैसे इसके परमाणु संख्या को याद किया जाए। ये हो गया। उसके बाद उसके बाद यहां से क्या करते हैं, एक और यहां पर जो है इससे यहां पर एक इस प्रकार का एक ग्रुप बना लेते हैं। जैसे जैसे हम करते जा रहे हैं, फिलहाल आप वैसे वैसे कीजिए। और Periodic Table याद करने के लिए हम क्या किए हैं कि वीडियो बनाए हुए हैं जिससे आप Periodic Table को याद कर सकते हैं, पूरे Periodic Table को याद कर सकते हैं। तो वो वीडियो जो है आपको कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसके लिए टेंशन नहीं है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम उसका लिंक डलवा देंगे, वहां से आप जाकर के वीडियो को देख लीजिएगा। ठीक है, फिलहाल अभी आप यहां पर ही ध्यान दीजिए।
अब करना क्या है कि हम इसको सिंपल जो है सो Periodic Table के फॉर्म में अरेंज कर रहे हैं, तब जाकर के हम आपको लास्ट में Trick समझा सकते हैं। एट प्रेजेंट अभी अगर हम समझाने की कोशिश करेंगे तो वो आपको समस्याएं दे सकती है, ठीक है। तो आइए देखिए क्या करते हैं। सबसे पहले हम इसको अब Periodic Table के रूप में बना लेते हैं। आप भी साथ में बनाइए, मजा आ जाएगा और आपको भी पूरी तरह से ये समझ में आ जाएगा। यहां पर आपको 10 बनाने हैं, एक, नेक्स्ट आपको बनाने हैं 2 हो गए, ये 3 हो गया, नेक्स्ट ये हो जाएंगे 4, फिर यहां से ये हो जाएंगे आपके कितने, 5, ये हो जाएंगे आपके 5, फिर नेक्स्ट आपके यहां से ये हो जाएगा 6, फिर ये आपके हो जाएंगे 7, फिर नेक्स्ट ये हो गए आपके कितने, तो ये हो जाएंगे 8, और ये हो जाएंगे आपके कितने हो गए भाई साहब, 1 2 3 4 5 6 7, यहाँ पर ये हो गया आपका 8, और यहाँ पर ये हम कर देते हैं तो ये 9 और 1 10। या फिर इसको हम इस प्रकार से भी थोड़ा सा अरेंज कर देते हैं ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए। ये, ये रहा, ये इस प्रकार से 10 बनने चाहिए, ये 10 बनने चाहिए। अब यहां पर वही बात है कि यहां पर क्या करें गुरुजी, तो यहां पर आपको 6 बनाने हैं, 6 इस प्रकार से अरेंज करने हैं। तो सबसे पहला नंबर आप देखें ये रहा 1, नेक्स्ट अब अगर आप देखेंगे तो यहां पर ये आपके हो जाएंगे 2, फिर नेक्स्ट आपके ये हो जाएंगे कितना, तो ये हो जाएंगे आपके 3, ये हो गए आपके 3, नेक्स्ट आपके यहाँ पर ये हो जाएंगे 4, और फिर यहाँ पर ये हो जाएंगे 5, और एक ये हो गए 6। इस प्रकार से आप अरेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट देखेंगे कि क्या होता है, तो यहाँ पर सिंपल सी बात देख लीजिए, यहाँ पर इसको, इसको यहाँ से अरेंज कर दीजिए और यहाँ पर भी इसको यहाँ से अरेंज कर दीजिए, बीच में एक लाइनें बना दीजिए। फिर क्या करना है, तो देखिए यहाँ पर यहाँ से इसको जो है से इससे मिला दीजिए और उसके बाद यहाँ पर जो है इसको इससे मिला दीजिए, ये ये। अब क्या करना है, सो देखिए एक छोटा सा क्या करना है, फॉर्मेशन आपको यहां पर करना है। वो फॉर्मेशन क्या होंगे समझिएगा। यहां पर एक बॉक्स ऊपर में लगा देना है और ये इसी प्रकार से यहां पर भी एक बॉक्स लगा देना है, इस प्रकार से यहां पर लगा देना है। याद रखिएगा हम लोग क्या याद कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं करने का, तो परमाणु संख्या याद करने का Trick है जिसको हम आपको बताना चाह रहे हैं, ठीक है। तो अब यहां पर अरेंजमेंट करते हैं, आइए यहां पर अरेंजमेंट में क्या होगा समझिएगा। यहां से एक हम क्या कर लिए, यहां पर ये एक ग्रुप बना दिए, ये लीजिए।
ठीक है, चलिए दूसरी नंबर बात होगा कि यहां पर कि ये आपके एक हैं, इस प्रकार से चार बनाने हैं। ठीक, तो यहां पर ये हो गया दो और एक और ला देते हैं, तो यहां पर ये तीन और ये हो गया आपका चार, ये चार हो गया। अब आपको थोड़ा थोड़ा लग रहा होगा कि ये Periodic Table जैसा बन गया है। अब नेक्स्ट अगर आप देखें तो यहां पर इसके नीचे में भी क्या होता है, दो बॉक्से होते हैं, दो बॉक्स होता है, इसके नीचे आपको इस प्रकार से दो बॉक्स बना लेने हैं, दो बॉक्स बना लेना है इस प्रकार से, और यहां पर जो है ये आपको इस प्रकार का ये बॉक्स हो गया। ठीक है, अब यहां पर क्या करेंगे, देखो यहां पर अब चौदह लाइनें बनानी है, तो यहां पर ये हो गया आपका एक। अब इसी को हम क्या कर लेते हैं, इसको चौदह वो पार्ट में बांट देते हैं, दो, नेक्स्ट आपका ये हो गया तीन, ये आपका हो गया चार, पांच, छ और ये हो गया आपका सात। नेक्स्ट हो जाएगा आपका ये कितना हो जाएगा आठ, नेक्स्ट ये आपका हो गया नौ, नेक्स्ट हो गया आपका ये दस, और फिर आपका ये हो गया ग्यारह, फिर यहाँ से आपका ये हो गया आपका बारह, तेरह और एक यहाँ पर हम एडजस्ट कर देते हैं। अब काउंट कर लीजिएगा तो ये टोटल चौदह हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब यहां पर क्या है तो आपको बता दें कि जो आप ऊपर से नीचे की तरफ आइएगा तो ये आपके ग्रुप होते हैं। क्या होते हैं? ग्रुप होते हैं। तो यहां पर जो है आप अगर ध्यान दीजिएगा तो ये आपके ग्रुप हो जाएंगे। यहां पर ऊपर से नीचे की तरफ जो आता है ये आपके ग्रुप है। ठीक है, ग्रुप है। और आप बाएं से दाएं की तरफ जो जाइएगा तो ये आपके क्या हो जाते हैं, आवर्त हो जाते हैं। तो ये आपके क्या है, आवर्त है, ये आपके आवर्त हो गए, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, पीरियड्स कहते हैं। तो ये हमारा पीरियड्स हो गया और ये हमारा ग्रुप हो गया, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, वर्ग कहते हैं। ठीक, सामान्यतः ये सभी बात आप लोग को पता होगा। अब यहां पर देखिए ये आपका आवर्त संख्या क्या हो गया, एक, ये दो, यहां पर ये तीन, चार, पांच, छह और ये हो गया सात। यहां पर यदि करें तो ये हो गया आपका वन ए, वन ए हो गया। नेक्स्ट यदि करें तो देखेंगे यहां पर ये आपका हो जाएगा टू ए, यहां पर आपका हो जाएगा ये थ्री ए, यहां पर ये होगा फोर ए, यहां पर ये फाइव ए, ये हो गया सिक्स ए, ये हो गया सेवन ए और यहां पर जो होगा ये आपके हो गया एट ए हो गया। ठीक है, एट ए हो गया। नेक्स्ट बात अगर करें तो ये एट ए हो गया। यहां पर अगर देखें तो ये क्या होगा, यहां से काउंट करेंगे तो ये आपका होगा टू ए होगा और ये आपका क्या हो जाएगा, टू बी होगा। ये यहां आपका ये थ्री बी होगा, ये आपका फोर बी होगा, नेक्स्ट ये फाइव बी होगा, ये आपका सिक्स बी है, यहाँ पर ये आपका सेवन बी है और ये तीन जो है ये आपका एट बी है।
एट वी है। इस प्रकार से हम लोग आईयूपीएसी के तहत जो है से इसका नोमेनक्लेचर करते हैं, नामकरण करते हैं, ठीक है। आइए देखिए नेक्स्ट बात क्या है कि यहां पर जो आपके ये आपको जो दिखाई दे रहा है ये आपके जो है ये एस ब्लॉक है, ये जो ब्लॉक है ये एस ब्लॉक है। यहां पर जो ये आपको दिखाई दे रहा है ये आपका एस ब्लॉक है, ये एस ब्लॉक है। उसके बाद नेक्स्ट यदि देखें तो यहां पर जो ये आपको दिखाई दे रहा है ये आपको पी ब्लॉक है, पी ब्लॉक है। नेक्स्ट अगर आप देखें तो एस ब्लॉक हो गया, पी ब्लॉक हो गया, यहां पर जो होगा ये आपका होगा डी ब्लॉक होगा। क्या हो जाएगा? डी ब्लॉक हो जाएगा। नेक्स्ट यदि आप देखें तो यहां पर जो नीचे में है ये आपके एफ ब्लॉक होंगे, एफ ब्लॉक है, एफ ब्लॉक है, ठीक है। तो हम कैसे इसके परमाणु संख्या को याद कर सकते हैं, इसके लिए हम लोगों को Trick जानना है। तो यहां पर हम कुछ मैजिक नंबर बताएंगे। यहां पर क्या है, रिमेम्बरिंग Trick है, remembering trick, remembering, remembering trick है, याद करने का Trick है कि कैसे हम इसको याद कर ले। तो सिंपल सी बात यहां पर है कि कुछ मैजिक कोड्स होंगे, उस कोड्स के मदद से आप इसको याद कर सकते हैं। तो वो कोड क्या होगा उसके बारे में फिलहाल हम चर्चा करते हैं। अभी पहले आप इतना को पूरी तरह से सीख ले। इसमें आपको दो चीज याद रखने होंगे, उसके बाद ही वो कोड लागू होगा। पहला आपको याद रखना है कि यहां पर जो ये है ये आपका यहां पर हाइड्रोजन होने वाला है और इधर जो होगा ये आपका हीलियम होने वाला है। अब इसमें परमाणु संख्या कैसे भरेगा उसके लिए एक Trick है। वो Trick क्या होगा वो हम आपको बता देते हैं, या फिर हम एक लाइन लिख ही देते हैं। तो यहां पर आपका भरने वाला है एल आई, यहां पर भरने वाला है N A, sorry B E, B E. यहां पर आपका यदि फोर नंबर में देखेंगे तो फोर नंबर में क्या भराने वाला है कि यहां पर भराएगा आपका वी, यहां पर भराएगा आपका क्या, तो ये आपका भरा जाएगा कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, यहां पर आपका भरा जाएगा फ्लोरीन, और यहां पर आपका जो है ये आपका भरा जाएगा नियॉन भरा जाएगा। अब इसका परमाणु संख्या कैसे याद करें, तो इसका बड़ी ही सिंपल ट्रिक्स है। वो Trick संख्या है कि जो आपके वर्ग संख्या है, वर्ग संख्या क्या होता है, ऊपर से जो नीचे की तरफ आते हैं, जैसे कि वन ए ऊपर से नीचे की तरफ जो आ गए ये आपके वर्ग संख्या हो गया। टू ए ऊपर से जो नीचे की तरफ आ गए ये भी आपका वर्ग संख्या है। थ्री बी, फोर बी, ये सारे के सारे क्या है, वर्ग संख्या है।
यानी कि वर्ग संख्या में दो जोड़ देने से आपको क्या होगा कि कतार में पहली कतार की परमाणु संख्या निकल जाएगा। कैसे? तो देखिए यहां पर सिंपल सी बात आपको देखना है, ये क्या है, वन ए है, यहां पर ये क्या है, वन ए है। तो वन ए है, इस वन ए में अगर आप दो जोड़ते हैं तो ये आता है तीन, और इस प्रकार से आपको पता चल जाएगा कि यहां पर इस लिथियम का परमाणु संख्या कितना होगा, तीन होगा। क्लियर। दूसरी नंबर बात आप फिर से देखिए कि इसका अगर हमें निकालना है, बेरिलियम का अगर निकालना है तो वर्ग संख्या दो ए है, तो यहां पर आप क्या करेंगे कि दो ए में, दो ए में दो जोड़ दीजिए, दो ए में, अरे यार टू ए में क्या करना है, टू ए में क्या करना है, आपको टू जोड़ देना है। तो दो और दो मिलके कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, यानी कि बेरिलियम का परमाणु संख्या कितना होगा, चार होगा। नेक्स्ट यहां पर चेक कर लीजिए, यहां पर क्या है आपके थ्री ए है, तो थ्री में टू जोड़ दीजिए, थ्री में टू जोड़ देते हैं तो ये कितना होगा, फाइव। इसका मतलब कि यहां पर परमाणु संख्या कितना हो जाएगा, पांच। नेक्स्ट यहां पर चर्चा कर लीजिए कि फोर ए है, तो फोर में आपको क्या करना है, टू जोड़ देना है, तो सिक्स, यानी कि कार्बन का परमाणु संख्या छह। इसी प्रकार से नेक्स्ट क्या होगा, तो यहां पर फाइव है, तो फाइव में आप टू जोड़ दीजिए तो ये आपके कितने हो जाएंगे, सेवन हो जाएंगे, हो जाएंगे, बोलो यस और नो जल्दी से। तो सेवन हो गए। नेक्स्ट आप यहां पर चलिए, ये आपके सेवन हो गए, इसमें आइए सेवन में टू जोड़ दीजिए, सॉरी यहां पर ये सिक्स में टू जोड़ दीजिए, तो सिक्स ए में या सिक्स में टू जोड़ दीजिए तो एट, यानी कि यहां पर ये आपका आठ हो जाएगा। नेक्स्ट चलो यार, यहां पर आपके क्या है, तो देखो सेवन है, तो यहां पर क्या करेंगे, सेवन प्लस में टू इज इक्वल टू में कितना हो जाएगा, नाइन, तो यहां पर ये नाइन हो जाएगा, यानी कि इसका परमाणु संख्या नौ हो गया। और उसी प्रकार से यहां पर अगर देखिए तो ये आपका आठ है, तो यहां पर ये आठ में क्या करिएगा, दो को जोड़ दीजिए तो ये आपके कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। बोलो यस और नो। यानी कि आप क्या देखें कि हमें सिर्फ क्या पता था, तत्वों के नाम पता था, और उस तत्वों के नाम से हमने क्या निकाल लिया, फॉर्मूला, इस परमाणु संख्या निकाल लिया। तो वो Trick क्या था, वो Trick था वर्ग संख्या प्लस टू, वर्ग संख्या प्लस में टू, प्लस में टू। ये आपका मैजिक कोड है, ये आपका मैजिक कोड है। ऐसे और भी मैजिक कोड्स है जिसके बारे में हम आपको बताएंगे। ये आपका मैजिक Trick है, मैजिक Trick के माध्यम से आप जो है इसको याद कर सकते हैं। मैजिक Trick हो गया आपका, ये मैजिक Trick हो गया। इसी प्रकार से और भी मैजिक ट्रिक्स है जिससे हम क्या कर सकते हैं, इसके परमाणु संख्या याद कर सकते हैं। और दूसरा क्या हो सकता है, तो देखिए नेक्स्ट आपको जो कोड याद रखने हैं वो कोड आपका ये है दो आठ आठ अठारह अठारह बत्तीस, और अगर नीचे जाइएगा तो बत्तीस, फिलहाल इसकी आवश्यकता नहीं पड़ती है। तो सबसे मेन कोड जो आपका है ये यही कोड हो गया कि दो आठ आठ अठारह अठारह और क्या हो गया, ये आपका बत्तीस हो गया। अब कैसे निकलेगा तो चलो देख लो यार कैसे इसकी परमाणु संख्या हम निकालेंगे। देखिए यहां पर क्या है, है ली, यहां पर हो गया ना, है लीना के रिबन किसने फारा, ठीक है। ये सब हम पिछले वीडियो में बता चुके हैं। हम आपको तत्वों के नाम लिखना नहीं सिखा रहे हैं, परमाणु संख्या याद करना सिखा रहे हैं, याद रखिएगा, ठीक है। तो आपको क्या करने हैं, सिंपल सी बात देख लीजिए कि यहां पर जो है जैसे इसका परमाणु संख्या तीन है, अब इस तीन में क्या करना है, इस दो को छोड़ देना है। इस तीन में क्या करना है, इस आठ को प्लस कर दीजिए। इस तीन में आपको यहां पर क्या करना है, आठ को प्लस करना है। तो आठ और तीन कितना हो जाएगा, ग्यारह। सोडियम का परमाणु संख्या ग्यारह हो गया। नेक्स्ट चलिए, ग्यारह में ये एक बार आठ तो जुड़ गया ना, अब इस आठ को जोड़ दीजिए तो ग्यारह में अगर आठ जोड़ दीजिएगा तो ये आपका उन्नीस हो जाएगा, नाइनटीन हो जाएगा। तो पोटासियम का परमाणु संख्या कितना निकल गया, उन्नीस निकल गया। इस प्रकार से अगर हमें ये क्या कहते हैं कि यहां पर रुबिडियम का निकालना होगा तो रुबिडियम में कितना जोड़ना होगा, अठारह, यानी कि उन्नीस में कितना जोड़ना होगा, अठारह। तो उन्नीस में आप अठारह जोड़ लीजिए, उन्नीस में अठारह जोड़ लीजिए, नौ आठ सत्रह, दो एक एक दो एक तीन, यानी कि इसका परमाणु संख्या कितना होने वाला है, सैंतीस होने वाला है। इसका परमाणु संख्या कितना हो जाएगा, सैंतीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, परमाणु संख्या इसका सैंतीस हो जाएगा। नेक्स्ट आप इसी प्रकार से चलिए, एक अठारह जुड़ा है, एक और अठारह जोड़ना है, किसमें जोड़ना है, सैंतीस में, यानी कि सैंतीस में फिर से आप अठारह को जोड़ देंगे तो आठ सात कितना हुआ, पंद्रह के पांच, कैरी वन, तीन एक चार और एक यहां पर कितना हो गया, पांच, यानी कि ये आपका कितना हो जाएगा, पचपन हो जाएगा, यानी कि परमाणु संख्या कितना हो गया, पचपन। अब अगर फ्रांसियम का निकालना हो तो उसके लिए ट्रिक क्या है कि आप इस पचपन में किसको जोड़ेंगे, बत्तीस को जोड़ दीजिए। तो यहां पर क्या हो जाएगा, पचपन प्लस में कितना होगा, बत्तीस, यानी कि पांच दो सात और पांच तीन कितना हुआ, आठ, यानी कि इसका परमाणु संख्या कितना होगा, सतासी। तो इस प्रकार से आपके ये मैजिक कोड हैं, इस मैजिक कोड को आपको याद रखना है और इस मैजिक कोड में टू को आपको ऐड नहीं करना है, फिलहाल आप इतना ही याद रखिए, दो को आपको ऐड नहीं करना है, सिर्फ ऐड करना है किसको, आठ आठ अठारह अठारह बत्तीस बत्तीस। ये आपके परफेक्ट कोड है, मैजिक कोड है, जिनको आपको याद रखना है। अगर ये आपको याद है तो आप पूरे तत्वों का परमाणु संख्या निकाल सकते हैं। अब जैसे इसके बारे में देखिए, यहां पर हम अगर कहते हैं कि इसका परमाणु संख्या कैसे निकाला जाएगा तो बड़ी सिंपल है यार, चलो हम आपको बताते हैं, इसका भी परमाणु संख्या निकाल के बताते हैं। देखो यार क्या होगा, बेटा मांगे।
कार स्कूटर, बाबूजी राजी हैं। चलिए अब यहां पर यार कि इसका कैसे निकाले हम लोग परमाणु संख्या, तो वो भी एकदम इजी है कि आपको करने क्या है, आठ जोड़ना है, फिर आठ जोड़ना है, फिर अठारह, फिर अठारह और फिर बत्तीस जोड़ना है। तो चलो यार आठ में यहां पर चार है ना, तो इस चार में क्या करो, आठ को जोड़ दो, तो यहां पर चार प्लस में आठ बराबर में कितना होगा, बारह, यानी कि मैग्नीशियम का परमाणु संख्या बारह। बोलो यस और नो। नेक्स्ट देखना यार क्या है, कैल्शियम है, तो कैल्शियम में देखो आठ जुड़ चुका है, एक बार फिर से आठ जोड़ दो, तो यहां पर बारह में आठ जोड़ दोगे तो कितना होगा, बीस। तो आठ आठ तो जुड़ गए। अब क्या करना है, अब आपको क्या करना है, अट्ठारह जोड़ना है। कितना जोड़ना है, अट्ठारह जोड़ना है। तो देखो यार बीस में ये दो दो जुड़ गया, अट्ठारह जोड़ोगे तो बीस में अट्ठारह जोड़ोगे तो कितना होगा, अड़तीस होगा। बीस में अट्ठारह जोड़ोगे तो कितना होगा, अड़तीस होगा, यानी कि यहां पर आपका ये कितना हो जाएगा, अड़तीस हो जाएगा। यस। नेक्स्ट चलो यार यहां पर देखो ये बेरियम, तो इसमें कितना जोड़ना होगा, अठारह, तो अड़तीस में अठारह जोड़ दो यार, अड़तीस में अठारह को जोड़ेंगे तो ये कितना होगा, आठ आठ सोलह, आ तीन एक चार एक पांच छप्पन, यानी कि ये आपका हो जाएगा कितना, तो फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। सॉरी सॉरी मैंने गलती कर दिया, ये फिफ्टी सिक्स ऊपर में होगा, यहां पर ये आपका 56 हो जाएगा, छप्पन हो जाएगा। और इस 56 में आपको कितना जोड़ देना है, 32 जोड़ देना है, 32 जोड़ देना है, यानी कि छप्पन में हम 32 जोड़ेंगे तो छह दो आठ और पांच तीन आठ अट्ठासी, यानी कि इसका परमाणु संख्या कितना निकल के आ जाएगा, अट्ठासी निकल के आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये ट्रिक है जिससे आप एस ब्लॉक के तत्वों के परमाणु संख्या को आप आसानी तरीके से याद कर सकते हैं। अब आते हैं हम लोग पी ब्लॉक के तरफ कि पी ब्लॉक को कैसे याद करें, पी ब्लॉक के परमाणु संख्या को भरने का क्या ट्रिक है, ठीक है। तो आइए इसको भरने का ट्रिक है, जो मैजिक कोड है वो मैजिक कोड हम आपको देते हैं। एक मैजिक कोड आपका यहां पर है, ध्यान में रखिएगा, ये आपको भूलना नहीं है, यही आपका मेन कोड है जिससे आप परमाणु संख्या याद कर सकते हैं। अब यहां पर आओ कि यहां पर क्या होता है, तो पहले फिलहाल हम इसको थोड़ा सा इरेज कर देते हैं। चलिए देखिए यहां पर इसके लिए कोड है, मैजिक कोड जो है इसका वो आपका है, देखिए यहां पर होगा आठ, अठारह, अठारह और बत्तीस। यहां पर ध्यान दीजिएगा, तो मैंने आठ दो बार लिया था और यहां पर अठारह दो बार लिया था, बत्तीस दो बार लिया था, इसका तो कोई यूज नहीं है। लेकिन इधर मैंने क्या लिया, तो यहां पर देखो यार मैंने आठ लिया, दो बार अठारह लिया और एक बार कितना लिया, बत्तीस, यानी कि दो, ये दो और आठ को मैंने छोड़ दिया, बाद बाकी सारे चीज को मैं ले सकते हैं, यानी कि हम बत्तीस दो बार भी लिख देंगे तो उससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो आपका जो मैजिक कोड हो गया वो मैजिक कोड ये है, ये आपका क्या हो गया, मैजिक कोड है, जिससे आप परमाणु संख्या याद कर सकते हैं। मैजिक कोड, मैजिक कोड या मैजिक Trick, ठीक है। चलिए अब देखिए कि इसमें हम कैसे इसकी परमाणु संख्या निकाल सकते हैं। तो देखिए सबसे पहली नंबर बात जो है वो आपका यहां पर ये होगा कि यहां पर मैंने ले लिया क्या, हे ने अरकर, अरकर जीरो रन पे आउट, जीरो रन पे क्या हो गया, आउट हो गया। तो हीलियम का तो हमें पता है कि इसका कितना है परमाणु संख्या, दो है। चलिए नियॉन का भी हमें पता था कितना था, दस हम निकाल चुके थे, पहले लिखना भूल गए थे। अब देखिए इस दस में क्या करना है, आठ को जोड़ दीजिए, तो दस में आठ जोड़ दीजिएगा तो यहां पर आपका अट्ठारह हो गया, बोलो यस नो। फिर उसी प्रकार से क्या करेंगे, अट्ठारह में अट्ठारह जोड़ दो यार, तो अट्ठारह में यदि अट्ठारह जोड़ोगे तो ये हो जाएगा छत्तीस, छत्तीस में अट्ठारह जोड़ोगे तो ये कितना हो जाएगा चौवन, और चौवन में बत्तीस जोड़ दो, चार दो कितना हो जाएगा छह, पांच तीन कितना हो जाएगा आठ, यानी कि छियासी। यस, तो इस प्रकार से आपके ये हो गए परमाणु संख्या। सेम उसी प्रकार से अगर हमें इसका परमाणु संख्या निकालना होगा तो कैसे निकाल सकते हैं, तो बड़ी सिंपल तरीका है। देखो यार, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टीनेन, सॉरी मैंने गलती लिख दिया यार, फ्लोरीन दो बार लिख दिया, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और यहां पर क्या हो जाएंगे, एस्टीनेन हो जाएंगे। अब यहां पर सिंपल सी बात आपको यहां पर ध्यान देना है, सिंपल सी बात आपको यहां पर ध्यान देना है क्या, तो चलिए नौ हो गए तो नौ में आठ जोड़ दो, तो नौ में आठ जोड़ेंगे तो यहां कितना हो जाएगा सत्रह, बोलो यस और नो। फिर उसी प्रकार से क्या करेंगे कि सत्रह में अट्ठारह जोड़ दो, तो सत्रह में अगर अट्ठारह जोड़ोगे तो यहां पर कितना हो जाएगा पैंतीस, कितना हो जाएगा यार बोलो पैंतीस, पैंतीस हो जाएंगे। तो इस प्रकार से ये कितना हो गया पैंतीस हो गया। नेक्स्ट बात यदि चर्चा करें तो 18 जोड़ चुके हैं, फिर से 18 जोड़ दो तो 35 में 18 फिर 18 फिर से जोड़ो तो 35 और प्लस में 18 इज इक्वल टू आठ पांच कितना तेरह, तीन एक चार एक पांच तिरपन, यानी कि ये आपका हो जाएगा तिरपन हो जाएगा। उसी प्रकार से एस्टीनेन का है तो तिरपन में बत्तीस जोड़ दो यार, तिरपन में बत्तीस जोड़ दो तो कितना हो जाएगा पांच, और पांच तीन कितना हुआ आठ, यानी कि यहां पर ये पचासी हो जाएगा। बोलो ये सर नो समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? नेक्स्ट इसी प्रकार से अगर देखा जाए तो फिर इसका क्या निकलने वाला है, तो सिंपल से देखो ओ।
हाँ, टेलुरियम, पोलोनियम, यहां पर ये खाली, ठीक है। आइए अब इसमें फिर मैजिक कोड का अप्लाई करें, तो मैजिक कोड का अप्लाई यदि करें तो यहां पर आपके आठ हैं और इस आठ में आठ जोड़ दो तो यहां पर हो जाएगा सोलह। अब नेक्स्ट क्या करो कि इस सोलह में अठारह को जोड़ दो, तो सोलह में यदि अठारह को जोड़ोगे तो कितना होगा, सोलह प्लस में अठारह कितना हो जाएगा, चार, यहां पर तीन, चौंतीस, यानी कि यहां पर यह हो जाएगा थर्टी फोर। अब इस चौंतीस में फिर से अठारह को जोड़ दो, तो चौंतीस में यदि अठारह को जोड़ेंगे तो यहां पर होगा आठ चार बारह के दो, कैरी वन और फाइव फिफ्टी टू, यानी कि यहां पर ये आपका हो जाएगा फिफ्टी टू। और इस बावन में फिर बत्तीस को ऐड कर दीजिए, तो बत्तीस को यदि ऐड कर दीजिएगा तो ये आपका हो जाएगा चौरासी, एट्टी फोर हो जाएगा। तो ये Trick है, मैजिक Trick है, जिसका प्रयोग करके हम लोग क्या याद कर लेते हैं, परमाणु संख्या याद कर लेते हैं, ठीक है। चलिए एक और बताते हैं, इसी प्रकार से एक और ग्रुप का बता देते हैं कि मान के चलिए कि यहां पर नाइट्रोजन है, तो नहीं प्यारे ऐसे सब बिगड़ जाएगा, ठीक है। तो ये तो आपके परमाणु संख्या हो गए। अब इसके Trick कैसे याद करें, इसका पर, सॉरी परमाणु हो गए, अब परमाणु संख्या कैसे याद करें, तो सिंपल सी बात है यार, यहां पर पहले आठ जोड़ना है तो सात में आठ जोड़ दो तो यहां पर पंद्रह, पंद्रह हो गए इसकी परमाणु संख्या। नेक्स्ट यहां पर देखो यार क्या हो सकता है, यहां पर अब आप देखो आठ जोड़ दिए, अब पंद्रह में क्या जोड़ना है, अठारह जोड़ना है। तो पंद्रह में यदि अठारह को जोड़ेंगे तो थर्टी थ्री होगा, आप जोड़ करके देख लो यार, पंद्रह प्लस में अठारह इक्वल टू में कितना होने वाला है, थर्टी थ्री, यानी कि यहां पर इसका हो गया तैंतीस परमाणु संख्या हो गया। अब इस तैंतीस में फिर से क्या जोड़ना है, अठारह जोड़ना है, तो तैंतीस में फिर अठारह जोड़िएगा तो इसका परमाणु संख्या निकल जाएगा और ये आपका होगा इक्यावन, इक्यावन हो जाएगा। और इसमें इक्यावन में यदि बत्तीस जोड़ दीजिएगा, ये बत्तीस आप अगर जोड़ देते हैं तो आपका बिस्मिथ का निकल जाएगा, तो इसमें अगर बत्तीस आप जोड़ते हैं तो ये आपका हो जाएगा बत्तीस जोड़ने पर आ जाएगा तिरासी आ जाएगा, तिरासी आ जाएगा। ये आपके परमाणु संख्या हो गए। तो बस आप तत्वों का नाम देखें और उसका परमाणु संख्या बता दीजिए, उसके लिए बस मैजिक Trick याद रखना है। और मैजिक Trick अभी तक में हमने तीन मैजिक Trick दिया। पहला मैजिक Trick ये यहां पर ये रहा, वर्ग संख्या प्लस में दो। नेक्स्ट मैजिक Trick यहां पर रहा आपका दो आठ आठ अठारह अठारह बत्तीस, और तीसरा मैजिक Trick यहां पर ये रहा आठ अठारह अठारह बत्तीस रहा आपका मैजिक Trick है। इसी मैजिक Trick के माध्यम से आप पूरे परमाणु संख्या याद कर सकते हैं। आइए कुछ और हम आपको बताते हैं, ठीक है। तो और क्या बताएंगे, चलिए देखिए, जैसे यहां पर है क्या, कार्बन, तो यहां पर क्या होगा, चले शिवजी।
संग पार्वती, ये आपका क्या हो गया, परमाणु हो गया, तत्व हो गया। अब इसकी परमाणु संख्या कैसे याद करें, तो एकदम आसान है यार, एकदम आसान, एकदम इजी है। कैसे इजी है भाई, तो वो देखो यार क्या करेंगे, 6 है, इस 6 में 8 को जोड़ दीजिए, तो 6 में 8 जोड़ेंगे तो यहां पर आपका हो जाएगा कितना, तो 14 हो जाएगा, यानी कि ये आपके 14 हो गए। नेक्स्ट चर्चा करते हैं कि 14 में 18 को जोड़ते हैं, तो 14 में 18 को जोड़िएगा तो ये आपका 32 हो जाएगा, तो इसका परमाणु संख्या 32 हो गया। नेक्स्ट आ जाओ, फिर से आ जाओ, यहां पर इस 32 में क्या करना है कि आपको फिर से 18 जोड़ देना है, तो 32 में 18 जोड़ोगे तो यहां पर ये आपका 50, 50, और इस 50 में क्या करना है, 32 जोड़ देना है, तो ये आपका हो जाएगा बेरासी, 82 हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, परमाणु संख्या याद कर सकते हैं। बताओ यार, मजा आ रहा है नहीं आ रहा है? यस, ठीक है। चलो एक और बॉक्स बचा हुआ है, इसके लिए हम बता देते हैं, फिर हम आपको यहां पर इसके लिए भी बता देंगे, ट्रिक बता देंगे, ठीक है। आइए यहां पर क्या है, हम्म, चलिए देखिए यहां पर कैसे निकलेगा। तो यहां पर परमाणु संख्या निकालने का ट्रिक फिर वही ट्रिक है क्या, तो आप क्या करेंगे कि 5 में 8 को जोड़ दीजिए तो 8 5 कितना हो जाएगा, 13। फिर उसी प्रकार से 13 में 18 जोड़ दीजिए तो 18 में 13 जोड़ दीजिएगा तो कितना हो जाएगा आपका, तो जोड़ लीजिए 18 में 13 जोड़िएगा तो ये आपका 31 हो जाएगा, 31 हो जाएगा, ये परमाणु संख्या 31 हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहां पर क्या है कि आपको 31 में पुनः क्या जोड़ना है, 18 जोड़ना है, तो 31 में 18 जोड़ देंगे तो ये आपका 53 हो जाएगा। और फिर देखिए यहां पर कि यहां पर ये टेलुरियम है और टेलुरियम में मतलब कि 53 में 32 जोड़ना है तो 32 जोड़ेंगे तो ये आपको 81 मिल जाएगा। तो इस प्रकार से इसका भी परमाणु संख्या निकल गया। तो ये आपके एस ब्लॉक और पी ब्लॉक के परमाणु संख्या याद करने का ट्रिक था जो कि आप एकदम इजी वे में बना लिए। अब बच रहा है कि डी ब्लॉक को हम कैसे याद करें, इसके लिए क्या ट्रिक होगा। तो इसके लिए भी एकदम आसान ट्रिक है, एकदम इजी ट्रिक है। देखिए इसका आसान ट्रिक क्या है यहां पर। अब इसके लिए क्या करना है, मैजिक कोड हमने 3 लिया और ये आपका चौथा मैजिक कोड होने वाला है। चौथा मैजिक कोड क्या होगा, तो सिंपल सी बात आपको यहां पर याद रखना है यार, इसको मिटा देते हैं हम, चलो यार यहां पर इसको इरेज कर देते हैं। चलिए देखिए यहां पर क्या होगा, ये आपको हम याद कर यहां पर बना देते हैं। अब इसका कोड जो होगा वो आपका क्या होगा, 18 18 32, 18 होगा, 18 होगा और फिर यहां पर क्या हो जाएगा 32 और यहां पर होगा 32।
ये आपके मैजिक कोड है किसके लिए, तो ये डी ब्लॉक के लिए है, ये डी ब्लॉक के लिए है। कैसे होगा तो समझिए। यहां पर सबसे पहली नंबर बात तो आपको ऊपर वाला का पता होना चाहिए। तो पहले इसका तत्वों का नाम लिख देते हैं, science teacher Vinita Kumari madam फिकोनी, नहीं छूटेगा जनाब, ठीक है। अब इसका परमाणु संख्या कैसे निकलेगा, तो सबसे पहला नंबर तो हमें क्या करना होगा, इसका परमाणु संख्या पहले से लिखे लिख करके रखना होगा। तो इसका परमाणु संख्या क्या होगा, आप यहां पर ये 20 है, इसमें एक एक जोड़ते हुए चले जाइए तो ये आपका परमाणु संख्या निकल जाएगा। चलो देखो यार क्या हो जाएगा, 21, 22, 23, 24, 25, 26, यहां पर हो जाएगा 27, 28, 29 और ये हो जाएगा 30। अब हम क्या करेंगे कि इस कोड का प्रयोग करेंगे। तो इसमें क्या करना है कि पहले हमें क्या करना है, 18 जोड़ना है, ठीक है। तो 21 में 18 जोड़ दीजिए, यहां पर आपके क्या है 21 है, 21 में 18 जोड़ दीजिए, यहां पर आपका होगा यारी जरा निभाना मौत तक, ठीक है, ठीक है। चलो अब यहां पर क्या करना है कि 21 में 18 को जोड़ दीजिए, तो 21 में 18 को आप जोड़ दीजिएगा तो यहां पर कितना हो जाएगा, 8 1 कितना हो जाएगा 9 और 2 1 कितना हो जाएगा 3, यानी कि 39, यानी कि ये हो गया आपका क्या 39 हो जाएगा। उसी प्रकार से यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर यह होगा आपका लैंथेनम होगा। तो इसमें आपको कितना जोड़ना है, तो इसमें भी आपको 18 जोड़ना है, तो 18 जोड़ दीजिए तो 9 8 17 के साथ 3 1 4 1 5 यानी कि संतावन, यानी कि यहां पर आपका कितना हो जाएगा संतावन हो जाएगा। तो फिर से लिख देते हैं संतावन हो जाएगा, यानी कि यहां पर इसका परमाणु संख्या कितना हो जाएगा संतावन हो जाएगा। इसके नीचे होता है आपका एक्टिनाइड्स होता है, तो संतावन में 32 जोड़ दो यार, संतावन में कितना जोड़ देना है 32, सॉरी ये वाला 32 जोड़ना है, ये 32 आप जोड़ दो तो 7 2 कितना हो जाएगा 9, 5 3 कितना हो गया 8, यानी कि नवासी, यानी कि इसका परमाणु संख्या क्या हो जाएगा नवासी। अब इतना चीज हम आपको Trick बता दिए कि आपको यहां से ये Trick आपको याद रखना है और इससे आपका पूरा डी ब्लॉक भर जाएगा। तो आपको क्या करना है, हम आपको होमवर्क के लिए छोड़ रहे हैं कि आप क्या करेंगे कि जो डी ब्लॉक के तत्व हैं इनके सबका नाम लिख करके और सबका परमाणु संख्या आप खुद से लिखने का ट्राई करेंगे और एक बार आप खुद से भी इसको बनाइएगा तो आप अच्छी तरह से इसको कवर कर लीजिए। परमाणु संख्या जब याद हो जाएगा तो हम परमाणु द्रव्यमान याद करने का Trick, Trick बता देंगे, फिर उसका अगला क्लास हम आपको दे देंगे। फिलहाल इतना ही रहने देते हैं, इसको अच्छी तरह से आप कंप्लीट कर लीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा चलता हूं, दुआओं में याद रखना। Bye bye, see you again, जय हिंद, नमस्ते।